हेलो दोस्तों, स्टडी Mood में आपका स्वागत है। Bihar Forest Gard 2019 का ये टेस्ट है, इसमें 20 क्वेश्चन है, आपको साइंस के सारा क्वेश्चन मिलेगा। आपको लास्ट में बताना है कि कितना क्वेश्चन आपने सही लगाया है। सिलेबस के अकॉर्डिंग मैंने क्वेश्चन लिया है। ये क्वेश्चन की शुरुआत करते हैं। जो ऑटोमोबाइल होता है इंजन में, उसमें जमावरोधी मीन्स कि एंटी फ्रीज के रूप में जो जमने नहीं देता है, प्रयुक्त हो जाए, इसमें से क्या प्रयुक्त होता है वो आपको बताना है। तो आपको पता होना चाहिए कि आपको मिथनॉल जो मिलाया जाता है, तेल में भी मिलाया जाता है, पेट्रोल में मिथनॉल मिलाया जाता है ना, तो वो जमावरोधी के रूप में प्रयुक्त होता है। तो पहला का आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। आप जाते हुए पेट्रोल पंप पर तो वहाँ पर बोलते होंगे कि इतना दो परसेंट, पाँच परसेंट, चार परसेंट मिथनॉल मिला दीजिए, ठीक। तो ऐसे इसका उपयोग होता है। अब ये जो मिथनॉल होता है, ईख उद्योग जो ईख से आपको चीनी जहाँ निकलता है, ईख से चीनी बनता है वहाँ पर, तो वहाँ पर भी मिथनॉल बनाया जाता है। अब क्वेश्चन नंबर दूसरा है कि प्रतिजन, जिसे हम लोग एंटीजन बोलते हैं, एक तत्व है, वो कौन सा तत्व है, ठीक ठीक ना। एंटीजन क्या है, तो एंटीजन चयापचय को प्रेरित करता है। क्या करता है, चयापचय को प्रेरित करता है, माने कि करने के लिए उकसाता है, सिंपल भाषा में आप कर लीजिए तो ठीक। तो जैसे कि जिनमें एंटीजन ए होता है वो रुधिर वर्ग ए है, जिनमें एंटीजन बी होता है वो रुधिर वर्ग बी है, और जिनमें एंटीजन ए बी होता है वो रुधिर वर्ग क्या होता है, ए बी होता है। और ए बी को आपको पता होना चाहिए स्वर्गाही कहला जाता है। स्वर्गाही माने किसी से वो ब्लड ले सकता है, ठीक। और जो जिनमें कोई भी एंटीजन नहीं होता है वो कौन रुधिर वर्ग में आता है, ओ में आता है। और ओ वर्ग वाले रुधिर वर्ग मीन्स कि जिसका ब्लड ग्रुप ओ है वो किसी को खून दे भी सकता है। तो जब खून दे सकता है तो उसे स्वरदाता बोला जाता है, ये भी याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर तीसरा है कि मोतीझरा, टाइफाइड से हम लोग बोलते हैं, मोतीझरा को हिंदी में टाइफाइड भी बोलते हैं, ठीक, हिंदी नहीं इंग्लिश में टाइफाइड बोलते हैं, कहीं कहीं मोतीझरा भी इसे बोला जाता है। इसमें कौन सा शरीर का अंग कौन सा प्रभावित होता है, इसमें शरीर का अंग कौन सा प्रभावित होता है, तो आंत प्रभावित होता है। कौन प्रभावित होता है, आंत प्रभावित होता है। टाइफाइड जो होता है आपको वो पानी जो है ना, गंदा पानी पीने से, जब पानी चेंज होता है कहीं अदर सिटी से अदर सिटी में जाइएगा, इसकी सिटी भी बदलता है तो वहाँ पर पानी में कमी आ जाने के कारण, गंदगी बढ़ जाने के कारण भी ये होता है, ठीक। अब क्वेश्चन नंबर चौथा है कि जीरो डिग्री सेल्सियस ताप पर निम्नलिखित में किसकी वर्ग माध्य चाल सबसे अधिक होती है? वर्ग माध्य चाल इसमें सबसे अधिक किसकी होती है? जी क्या बोल रहा है, जीरो डिग्री सेल्सियस पर। तो यह डायरेक्ट क्वेश्चन आप लगा लीजिए, किसका होता है, हाइड्रोजन का होता है। हाइड्रोजन जो है उसका तीन समस्थानिक भी होता है। कौन कौन, तो एक प्रोटियम होता है, एक ड्यूटेरियम होता है, एक ट्राइट्रियम होता है। इसका एक तीन समस्थानिक याद रखिएगा, ठीक। और जो ये भारी जल आप कहते हैं उसका खोज 1932 में हुआ था और ये यूरो और वाशबर्न ने किया था। डीटीओ को बोला जाता है ना, ड्यूटेरियम ऑक्साइड को बोला जाता है कि ये भारी जल बोला जाता है इसे, ठीक। तो इसका खोज जो हुआ था 1932 में हुआ था।
क्वेश्चन नंबर पांचवा है कि वह ताप जिसके नीचे दाब बढ़ाकर गैस को द्रवभूत किया जा सकता है, क्या कहलाता है? वह ताप जिसके नीचे दाब बढ़ाकर गैस को क्या किया जा सकता है, गैस को द्रव में बदला जा सकता है, मीन्स कि द्रवभूत किया जा सकता है, वो कौन सा ताप कहलाता है? ठीक, तो ये जो ताप कहलाता है वो क्रांतिक ताप कहलाता है। क्या ताप कहलाता है? क्रांतिक ताप कहलाता है। याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक, ये क्रांतिक ताप कहलाता है। तो ऐसे करके आप प्रयोग। क्वेश्चन नंबर छठवां है कि डूबते हुए, उगते हुए सूरज और डूबते हुए सूरज दोनों में लाल रंग कारण होता है, लाल दिखाई देने लगता है, इसका क्या कारण होता है? ठीक, तो ये जो कारण होता है ना वो प्रकीर्णन होता है। प्रकाश का क्या होने लगता है? प्रकीर्णन होने लगता है। देखिए, जब प्रकाश किसी ऐसे माध्यम से गुजरता है जिसमें धूल या अन्य पदार्थ के अत्यंत सूक्ष्म कण होते हैं, तो इनके द्वारा प्रकाश सभी दिशाओं में प्रसारित होता है, मीन्स कि चारों दिशाओं में छितराने लगता है। ठीक, और इसी घटना को हम लोग क्या कहते हैं? प्रकीर्णन कहते हैं। तो बैगनी रंग के प्रकाश का प्रकीर्णन सबसे अधिक होता है और लाल रंग के प्रकाश का प्रकीर्णन सबसे कम होता है। देखिए, आकाश का रंग नीला क्यों दिखाई देता है? प्रकीर्णन के कारण ही दिखाई देता है। ठीक, तो ऐसे आप देख सकते हैं कि जो डूबते या उगते हुए भी वही प्रकीर्णन ही होता है और आपको आकाश नीला भी दिखाई देता है, प्रकीर्णन के कारण ही दिखाई देता है। इसका आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। प्रकीर्णन में इसकी लाइट छितरा जाता है चारों तरफ। अब देखिए क्वेश्चन नंबर सातवां है कि स्टार्च को मल्टोज में परिवर्तित करने वाला एंजाइम है। जो स्टार्च है उसे मल्टोज में कौन परिवर्तित कर देता है? तो एमाइलेज करता है। ये आपको बीपीएससी में क्वेश्चन आया था कि स्टार्च को मल्टोज में परिवर्तित करने वाला एंजाइम कौन है? तो एमाइलेज है। आज कुछ क्वेश्चन टफ लिए हैं आपको, हो सकता है कि आपको कुछ क्वेश्चन इसमें टफ लगे, लेकिन आप क्वेश्चन जरूर बनाइएगा। इससे क्या होगा कि ईजी और टफ दोनों साथ में करते चलिएगा तो आपको जब एग्जाम हॉल में बैठिएगा तो आप आसानी से कोई भी क्वेश्चन लगा लीजिएगा। टेलीफोन के तारों में होकर संचरित होने वाली ऊर्जा क्या है? जो टेलीफोन के तारों में होकर संचरित होने वाली ऊर्जा क्या होती है? तो ये विद्युत ऊर्जा होती है। कौन सी ऊर्जा होती है? तो विद्युत ऊर्जा होती है, याद रखिएगा डायरेक्ट। शुष्क सेल है, शुष्क सेल क्या है? तो ये प्राथमिक सेल है। शुष्क सेल कैसा सेल है? तो प्राथमिक सेल है, याद रखिएगा। शुष्क सेल कैसा है? प्राथमिक है, ऐसे कर कर आ जाता है बार बार। तो नौ का आंसर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। ठीक, देखिए प्राथमिक सेल में रासायनिक ऊर्जा को सीधे विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित किया जाता है। किसमें? प्राथमिक सेल में रासायनिक ऊर्जा को सीधे विद्युत ऊर्जा में प्रयोग किया जाता है। और एक बार अगर इसका प्रयोग हो जाता है ना तो फिर ये बेकार हो जाता है, एक बार प्राथमिक सेल वाला। तो बड़े बड़े नहीं देखते होंगे, कहीं टावर लगाया होता है तो कहीं बड़ा बड़ा बैटरी लगाया होता है, वो प्राथमिक सेल ही होता है। जैविक जगत में होने वाले कार्य, गुण एवं पद्धति का अध्ययन इस ज्ञान के मशीनी जगत के उपयोग कर को क्या कहा जाता है? जैसे कि कोई भी कार्य होता था जैविक जगत में, कार्य, गुण या पद्धति के अध्ययन को मशीनी द्वारा, मशीन के जगत द्वारा उपयोग करने को क्या कहा जाता है? तो इसे जो कहा जाता है वो कहा जाता है बायोनिक्स। ये भी क्वेश्चन यूपीएससी का क्वेश्चन था। ठीक, इसमें तीन स्टेटमेंट दिया था, मात्र इसमें एक ही स्टेटमेंट दिया हुआ है। इसे बायोनिक किया, जैसे जैविक जगत में होने वाले कार्य, गुण और पद्धति का अध्ययन इस मशीनी ज्ञान के द्वारा मशीन मशीन के जगत में जो किया जाता है वो बायोनिक्स किया जाता है। ठीक, उसे बायोनिक्स कहा जाता है।
सेब के खाने योग्य भाग है। हम लोग सेब खाते हैं ना, उसके कौन सा भाग खाते हैं? तो जो सेब का खाने योग्य भाग होता है वो रसेदार थैलमस होता है। क्या होता है? रसेदार थैलमस होता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ग्यारह के आंसर आप आसानी से लगा सकते हैं, सी हो जाएगा। ग्यारह का आंसर सी हो जाएगा। अब नारियल का देता है तो नारियल का खाने योग्य भाग क्या होता है? भ्रूणपोष होता है। नारियल का भ्रूणपोष होता है। अमरूद भी आप लोग बहुत खाते हैं, उसका फलभीति होता है और बीजा बीजांडसन होता है, ठीक। तो ऐसे ऐसे फल जो होते हैं, जैसे आप कह सकते हैं ऐसे फल जो असत्य फल कहलाते हैं, जो फल कहलाते ही नहीं है, बस नाम के फल है। सत्य फल और असत्य फल आप पढ़े होंगे, तो जैसे असत्य फल में आ जाते हैं सेब होते हैं, कटहल होते हैं, ये सब असत्य फल में आ जाते हैं। एक वर्णांध व्यक्ति में किस रंग की पहचान करने की क्षमता नहीं होती है? जो वर्णांध व्यक्ति कलर ब्लाइंडलेस होता है, उसमें इसमें से किस रंग को वो नहीं पहचान सकता है? तो जो हरा रंग है ना, उसमें वो पहचान करने की शक्ति उसमें नहीं होती है, ठीक। कौन कौन? तो हरा और कौन? लाल और कौन? तो हरे लाल पहचान करने की क्षमता इसमें नहीं होती। तो इसमें आंसर क्या हो जाएगा कि पहचान करने की क्षमता नहीं होती है, तो बारह का आंसर आप आसानी से लगा सकते हैं, हरे और लाल। क्वेश्चन नंबर तेरह है कि आयरन की वस्तु पर लगने वाली जंग क्या है? जो आयरन आप देखते हो लोहा कहीं पर फेंक देते होंगे तो वो ए, उस पर जंग लग जाता होगा। तो आयरन पर वस्तु पर रखने वाली जो जंग है उसका जो नाम है वो फेरस और फेरिक ड्राई ऑक्साइड है। क्या है? फेरस और फेरिक हाई ड्राई ऑक्साइड है। तो इसमें आंसर क्या हो जाएगा? ये आप डायरेक्ट लगा सकते हैं, फेरस और फेरिक हाइड्रोक्साइड होता है, इसका ही होता है। ये एक रासायनिक परिवर्तन है। भौतिक परिवर्तन क्या होता है कि जैसे भौतिक परिवर्तन में क्या होता है कि पानी से बर्फ़ बन गया, तो बर्फ़ से आप सोचिएगा तो फिर पानी बन जाएगा। लेकिन रासायनिक परिवर्तन में क्या होता है कि जैसे दूध से दही बन गया, लेकिन दही से आप क्या दूध बना सकते हैं? नहीं होता है। तो यही रासायनिक परिवर्तन होता है और ये भौतिक परिवर्तन होता है। ये जंग लगना भी क्या होता है? एक रासायनिक परिवर्तन ही होता है। तो तेरह के आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। अब क्वेश्चन नंबर चौदह देख लेते हैं कि निम्नलिखित में कौन सी ग्रीन हाउस गैस नहीं है। जो ग्रीन हाउस गैस है जो कि ताप बढ़ाने में, वायुमंडल में जो ताप बढ़ाने में मुख्य भूमिका निभाता है, ठीक, वो इसमें से कौन है? तो आर्गन नहीं है। बाकी मीथेन, कार्बन डाइऑक्साइड और नाइट्रस ऑक्साइड तीनों है, मीथेन नहीं, या आर्गन नहीं है, ठीक। कौन से? ग्रीन हाउस गैस। और सी ओ टू तो बहुत ज़्यादा मात्रा में ताप बढ़ाता है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, एक अपोहन जिसे हम लोग डायलिसिस बोलते हैं, अपोहन जिसे डायलिसिस पर रखा जाता है ना किसी मनुष्य को, किया जाता है जब एक रोगी गंभीर तकलीफ से होती है। किस, आखिर क्या रोग होता है, किसके कारण उसको डायलिसिस पर रखा जाता है? तो पंद्रह का आंसर डी हो जाएगा, उसे गुर्दे का प्रॉब्लम होता है तो किडनी का प्रॉब्लम होता है तो उसको रखा जाता है, ठीक, किस पर? तो डायलिसिस विधि द्वारा, इसे याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर सोलह है कि भोजन से हमें ऊर्जा मिलती है निम्नलिखित प्रक्रिया में। जो हमें भोजन से ऊर्जा मिलती है उसे हम लोग क्या कहते हैं? तो एसाइमिलाइजेशन कहते हैं। क्या कहते हैं? तो एसाइमिलाइजेशन कहते हैं, ठीक, एसाइमिलेशन कहते हैं, जिसे हम लोग स्वांगीकरण कहते हैं। भोजन से ऊर्जा जो मिलती है उस प्रक्रिया को हम लोग ये प्रक्रिया के नाम से जानते हैं।
क्वेश्चन नंबर सत्रह है कि टीवी सेट को चलाने के लिए टीवी रिमोट कंट्रोल यूनिट किसका प्रयोग होता है? जो हम लोग टीवी चलाते हैं तो टीवी रिमोट से उपयोग करते हैं ना, आगे चैनल बढ़ाने के लिए, आवाज़ बढ़ाने के लिए, तो उसमें कौन से तरंग का उपयोग किया जाता है आखिर, ये सोचते हैं कभी? तो उसमें जो तरंग होता है वो सूक्ष्म तरंग होते हैं। कौन से तरंग होते हैं? सूक्ष्म तरंग होते हैं, याद रखिएगा, ठीक। तो सत्रह के आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। अब क्वेश्चन नंबर अठारह है कि जीवित कोशिका के किस भाग में कब्र चक्र कार्य करता है? जो जीवित कोशिका का कब्र चक्र इसमें का कह रहा है कि जीवित कोशिका के किस भाग में केब्र, कब्र नहीं, कब्र नहीं, केब्र चक्र कार्य करता है, ठीक। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? अठारह का सी हो जाएगा। ये देखिए माइट्रो माइटोकॉन्ड्रियल्स मैट्रिक्स में क्या करता है? केब्र चक्र का कार्य करता है, ठीक। ये माइट्रो माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स, इसका अठारह का सी हो जाएगा। और देखिए लाइसोसोम जो होता है ना, उसे कहा जाता है कोशिका का कब्रगाह कहा जाता है, ठीक। अब क्वेश्चन नंबर उन्नीस होता है कि निम्नलिखित में कौन सी ताजे पानी की मछली है? इसमें से कौन सी ताजे पानी की मछली है, ठीक। तो ये रेहू जो मछली है, रेहू, वो ताजे पानी में मिलती है, ठीक। तो उन्नीस का क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। अब देखिए ट्रांसफार्मर, ठीक, ट्रांसफार्मर पर कल भी मैंने एक क्वेश्चन कराया था। इसकी जो क्रोड बना रहता है वो किसका बना रहता है? जो ट्रांसफार्मर का क्रोड बना रहता है वो क्या बनाता है? मृदु लोहे से बना रहता है, ठीक। किसका? मृदु लोहे से, मुलायम लोहे से बना रहता है, ट्रांसफार्मर का क्रोड बना रहता है जो, ठीक। तो ऐसे क्वेश्चन था बीस क्वेश्चन, आपने कितना क्वेश्चन सही लगा बताइएगा। कुछ हार्ड क्वेश्चन मैंने लिया है, इसका चिंता मत करिएगा, आप इजी भी क्वेश्चन लेते रहेंगे, ठीक। तो क्वेश्चन कैसा लगा जरूर बताइएगा, और अगर आपको कोई क्वेश्चन में डाउट है तो कमेंट बॉक्स में बताइएगा। और अब जो सेट आएगा वो आपको जनरल नॉलेज से ही आएगा, फिर बीच बीच में मैं साइंस का सेट लेते रहूँगा और रीजनिंग का भी वीडियो आपको आज मिल जाएगा, ठीक। तो वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।